तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung galaxy कमाल के टिप या बोल सकते हैं कमाल का हिडन फीचर्स बताने वाला हूँ, जो कि आपको samsung galaxy में प्री इंस्टॉल मिलते हैं, बट आपको उसकी थोड़ी सेटिंग से आप उसका यूज़ कर सकते हैं। ये डेली लाइफ में बहुत ही यूजफुल फीचर्स होंगे। क्या ये टिप है, कहाँ मिलेगी, कैसे यूज़ करेंगे, सब आपको आगे बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ samsung galaxy कमाल के हिडन टिप्स या कमाल के फीचर्स बताने वाला हूँ। ये जो फीचर्स हैं बहुत ही यूजफुल है और बहुत ही काम के फीचर्स हैं। क्या ये फीचर है दोस्तों? जैसा कि अगर आप देखेंगे, अगर आपके पास नोटिफिकेशन बहुत ज़्यादा आती है और आप उन्हें रीड नहीं कर पाते, बहुत सारी ऐसी नोटिफिकेशन आती है आप उसको रीड नहीं कर पाते और आप चाहते हैं कि इसको नोटिफिकेशन को मैं बाद में देखूं, पंद्रह मिनट बाद, बीस मिनट बाद, पर फिर भी हम भूल जाते हैं, उसको नहीं देख पाते, तो आप उसका एक रिमाइंडर सेट आउट कर सकते हैं। जैसा कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पर एक स्नोज का बटन मुझे दिख रहा है, आप देख सकते हैं स्नोज का बटन दिख रहा है, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको बोलेगा शो नोटिफिकेशन अगेंस्ट, कितने देर बाद आपको ये शो हो, जैसा कि पंद्रह मिनट, बीस मिनट, पंद्रह minute, thirty minutes, one hours, two hours, जितनी भी आपको देर का लगाना है, पंद्रह मिनट, तीस मिनट, वन आवर्स, जितनी देर का भी आपको लगाना है आपको उतना चूज कर लेना है और उसको सेव कर देना है। जैसे ही आप सेव करेंगे वो सेव हो जाएगा और बाद में आप इसका यूज़, बाद में आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी। अगर आपके ऐसे फीचर नहीं शो हो रहा है तो उसके लिए आपको जाना है यहाँ पर सेटिंग्स पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे। नोटिफिकेशन पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर एडवांस सेटिंग पे। एडवांस सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर नोटिफिकेशन रिमाइंडर का ऑप्शन होगा और पहले तो आपको शो स्नोज बटन को ऑन कर लेना है। ये अगर आप ऑन नहीं करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन का जो ऑप्शन नहीं दिखेगा स्नोज करने वाला, तो आपको पहले इसको ऑन कर लेना है। और नोटिफिकेशन रिमाइंडर एक और बहुत शानदार फीचर है। इसमें क्या होगा, इसमें अगर आप मान लो आपके व्हाट्सएप पे खूब ज़्यादा मैसेज आते हैं और बहुत भी बहुत सारी ऐप्स में आपके मैसेज आते हैं, बट कुछ ऐसे ऐप्स ऐसी होती है जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है जिनकी आप नोटिफिकेशन मिस नहीं करना चाहते, उन ऐप को आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लो। उन ऐप को आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर क्या होगा, चार ऐप मैंने सेलेक्ट कर लिए हैं। रिमाइंड एवरी फिफ्टीन मिनट बाद जब भी उसकी नोटिफिकेशन आएगी उसकी पंद्रह मिनट बाद आपको खुद ही रिमाइंड करता रहेगा, भाई इनकी नोटिफिकेशन पेंडिंग है, आपने रीड नहीं करी है, तो उनको दोबारा से आप रीड कर लीजिए। तो ये फीचर इस तरीके से काम करता है जो कि बहुत ही यूजफुल है। उसके बाद दोस्तों सेकंड जो फीचर बताने वाला हूँ वो ये है, मान लो कि मैं यहाँ पर कैमरा एक्सेस कर रहा हूँ, मैं कैमरा चला रहा हूँ, बस सडनली मुझे कोई दूसरी ऐप खोलनी है या कोई ऐप खोल रहा हूँ, मुझे सडनली कोई दूसरी ऐप खोलनी है, मैंने यहाँ पर इतने सारे ये खोले हैं, मुझे मान लो यहाँ पर क्रोम खोलना है या सेटिंग पे जाना है, तो मैं डायरेक्ट यहाँ से चला गया। या सेटिंग पे जाने के बाद मुझे लगा यार नहीं यार मुझे और कहीं जाना है, तो मैंने वापस ऐसा क्लिक करा, वापस मैंने यहाँ पर खोला, मैं गैलरी में जाना है तो मैं गैलरी में चला गया। यहाँ से मैंने उसको वापस यूँ करा, वापस मैंने ये खोला, मुझे प्ले स्टोर पर जाना है तो प्ले स्टोर पर चला गया। तो आप भी इस तरीके से क्विक पैनल्स को यूज़ कर सकते हैं या बोल सकते हैं क्विक ऐप्स को यूज़ कर सकते हैं अपने samsung galaxy में। तो इसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ जाना है आपको अपने मोबाइल के गुड लक वाले ऐप में चले आना है। गुड लक वाली ऐप में जाने के बाद उसमें एक मॉड्यूल होता है वन हैंड ऑपरेशन ऐप। उस गुड लक वाली ऐप में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है, एक मॉड्यूल होता है वन हैंड ऐप करके, जो कि इसके अंदर आपको प्री इंस्टॉल नहीं मिलता, आपको इंस्टॉल करना पड़ता है। वन हैंड ऑपरेशन प्लस आपको उसमें जाना है। इसके रिसेंटली अपडेट में ये फीचर को ऐड ऑन किया गया। अगर आपको नहीं पता कैसे यूज़ करते हैं, उसकी वीडियो आई बटन में दे दूंगा, जाके देख सकते हैं। सिंपली आपको उसमें जाना है, जिस हैंड पे आपको ऐड ऑन करना है वहाँ पर डायगोनल डाउन पे मैंने सेट कर रखा है, वहाँ पर क्विक लॉन्चर आपको ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ पर आपको उसको सेट आउट कर लेना है, कौन कौन सी ऐप डालनी है उस ऐप को यहाँ पर आप मैनेज कर सकते हैं। लाइक मुझे कौन कौन सी ऐप डालना है, मैंने ऐड ऑन कर लिया, यहाँ पर क्लिक करा। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ी देर उसको प्रेस करके रखना है, थोड़ी देर यहाँ पर उसको प्रेस करके रखना है। आपने यहाँ पर कर लिया, यहाँ पर आपको सेटिंग के ऑप्शन मिलेगी, सेटिंग पे क्लिक कर लेना है। और ये भी यहाँ पर ऐप डालना है तो यहाँ पर ऐप्स में आ जाएंगे, सारी ऐप मिल जाएगी आपको, जो जो सी ऐप डालना है वहाँ पर ऐड ऑन कर सकते हैं। तो सेकंड फीचर या सेकंड टिप ये है। उसके बाद थर्ड जो टिप बताने वाला हूँ वो भी बहुत यूजफुल है दोस्तों, वो ये है कि अगर आपके पास आप देखेंगे कि अगर आपको कोई वाईफाई यूज़ करना हो या ब्लूटूथ ऑन करना हो तो बार बार हमें इसको नोटिफिकेशन पैनल को पूरा नीचे करना पड़ता है, फिर जाके हम यूज़ कर सकते हैं। बट आप इसकी भी एक क्विक सेटिंग कर सकते हैं जिसको आप इजीली अपने नोटिफिकेशन या बोल सकते हैं अपने होम पैनल से आप इसको होम स्क्रीन से यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर थ्री डॉट्स यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ जाना है विजार्ड्स में। विजार्ड्स में जाने के बाद आपको नीचे की तरफ जाना है, यहाँ पर मिलेगा samsung रूटीन्स के विचार, आपको विजार्ड्स मिलेंगे, मोड्स एंड रूटीन्स, वहाँ जाना है, वहाँ पर आपको उस पर क्लिक करना है और उसको यहाँ पर छोड़ देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, स्टार्ट मैनुअली पे क्लिक करना है, ऐड पे करना है। ऐड पे यहाँ पर क्या करना है, जैसे कि वाईफाई ऑन करना है तो वाईफाई क्लिक करके ऑन कर दिया, डन कर दिया और इसको सेव कर दिया। और यहाँ पर अगर आप चाहें तो उसका आइकन का भी यहाँ पर साइन मिल जाएगा, आप यहाँ पर उसका आइकन भी चेंज आउट कर सकते हैं। और यहाँ पर कलर भी चेंज करना चाहें तो आप कलर भी यहाँ पर चेंज आउट कर सकते हो, उसको डन कर दिया और यहाँ पर ये सेव हो गया। तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर वाईफाई का मिल जाएगा। अगर आपको वाईफाई ऑन करना है सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है एक टैब पे और वाईफाई आपका ऑन हो जाएगा। आप देख सकते हैं ऐसे ही अगर आपको और भी कुछ ऐड ऑन करना है, यहाँ जाइए, यहाँ पर आपको क्लियर स्पेक्ट करिए, यहाँ पर ऐड ऑन करना है तो यहाँ जाइए, सेटिंग्स पे जाइए, ऐड रूटीन करना है आपको, डिटेल्स पे जाओ, ऐड रूटीन्स करो, यहाँ पर ऐड ऑन करो। लाइक अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, ब्लूटूथ ऑन करना है, ब्लूटूथ पे चला गया, ब्लूटूथ पे गया, टैप करा, यहाँ पर फिर आइकन आपको सेट आउट कर लेना है, आपको आइकन मिल जाएगा, मिलता जुलता मिल जाएगा आपको, या ब्लूटूथ वाला ही मिल जाएगा, नहीं मिलता तो आप यहाँ पर जो भी अपने हिसाब से अगर आपको कोई आइकन लगाना है आप आइकन लगा सकते हैं। जो सा भी आपको आइकन लगाना है उसको लगा लिए, यहाँ पर सेव कर दीजिए और वो वहाँ पर सेव हो जाएगा। आप देखेंगे वो वहाँ पर हो गया। आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे वो भी ऑन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से ऐसे रूटीन्स आप लगा सकते हैं जिनको आप शॉर्टकट तरीके से यूज़ कर पाएंगे। जो भी चीज़ आपको करना है विदाउट के ऊपर नोटिफिकेशन पैनल को एक्सेस करें।
दोस्तों यही नए टिप्स है, यही मेरी तरफ से टिप्स बताए मैंने आपको samsung galaxy में। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much. दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो वो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डीएम करके भी पूछ सकते हो। सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक भी आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो, ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिलती रहे, और हो सके तो वीडियो को Share कर देना। Thank you.